मुकेश सिंह, अक्षय ठाकुर, विनय शर्मा और पवन गुप्ता। इन चारों को इनके करतूत की क्या सजा मिलती है, इसके ऐलान की घड़ी आ गई है। 16 दिसंबर Delhi gang-rape वारदात के इन चारों दोषियों की सजा पर साकेत के फास्ट ट्रैक कोर्ट में बुधवार को बहस पूरी हो गई। सरकारी वकील ने इनके गुनाह को रेयरेस्ट ऑफ रेयर मानते हुए इनके लिए फांसी की मांग की है। अदालत में सरकारी वकील ने दलील दी।
वारदात की शिकार लड़की ने इनसे रहम की गुहार लगाई थी, फिर भी ये दरिंदगी से बाज नहीं आए। इन्होंने Gang Rape के साथ बेहद जघन्य हत्याकांड को अंजाम दिया। ऐसे में इनसे भी अब कोई रहम नहीं होना चाहिए।
बचाव पक्ष के वकील की भी अपनी दलील थी।
मेरे सारे मुवक्किल 19 से 28 साल के हैं। ये इनका पहला गुनाह था। इनकी कम उम्र को देखते हुए भी इन्हें सुधरने का एक मौका दिया जाना चाहिए। ऐसे मामलों में उम्र कैद की सजा ही दी जाती रही है।
कोर्ट में तीन घंटे से ज्यादा चली बहस के बाद जज ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया।
हमारा ये कहना है डिफेंस की तरफ से नए उम्र के बच्चे हैं, इनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, परिवार में माँ बाप बूढ़े हैं, बिना पढ़ रहा था, स्टूडेंट था, शिक्षा ले रहा था, एजुकेशन ले रहा था और इन हालातों में उसे कम से कम सजा दी जाए।
इतना घटिया और इतना ही ग्रूसम एक्ट किया गया तो क्षमा कैसे हो सकता है इसे? और अगर इसको क्षमा किया जाएगा तो इतने सारे जो क्राइम हो रहे हैं फिर उनको एग्जाम्पल कैसे मिलेगा इस केस का?
बसंत विहार इलाके में हुई इस वारदात का मुख्य आरोपी राम सिंह तिहाड़ जेल में खुदकुशी कर चुका है। जिस नाबालिग आरोपी को तीन साल की सजा सुनाई गई है, उस पर वारदात में बढ़ चढ़कर शामिल रहने का आरोप था। अब बाकी चार के फैसले पर सस्पेंस है। पीड़ित लड़की के माता-पिता ने इंसाफ पर पूरा भरोसा जताया है।
हाँ जी, हम तो यही उम्मीद कर रहे हैं कि हमारे बेटी को पूरी तरह से इंसाफ मिल जाएगा, क्योंकि मुजरिमों ने इतना घिनौना काम किया है, जानवर की तरह बर्ताव को अंजाम दिया है, तो उनको तो फांसी के अलावा कोई सजा ही नहीं होनी चाहिए और उम्मीद है कि फांसी ही होगी।
आज इस घर से हम कदम जब निकालेंगे तो यही सोच कर निकालना है कि हमारी बिटिया को संपूर्ण न्याय आज मिलेगा और न्याय उसके बदले में क्या होगा, सिर्फ फांसी और कुछ नहीं। इसके अलावा कुछ भी हुआ तो अच्छा नहीं होगा, न हमारे लिए अच्छा होगा, न देश के लिए अच्छा होगा और न देश की जनता के लिए अच्छा होगा।
मामले में दोषी विनय की मां अब भी मानती है कि उनका बेटा निर्दोष है और उसे राम सिंह और मुकेश ने ही फंसाया था।
हमको उम्मीद यही है कि जज साहब जो करेंगे वो अच्छा करेंगे, वो पब्लिक का नहीं सुनेंगे। पब्लिक का अगर हमारे लिए सुनेंगे तो सबकी सुने सुनना पड़ेगी उनका, गरीब हो या अमीर हो या सबको सुनना पड़ेगा तब उनका। हम यही कह रहे हैं उनको एक मौका दिया जाए सुधरने के लिए।
चलती बस में gang rape और उसके बाद बस से लड़की को फेंके जाने के इस मामले ने दिल्ली समेत पूरे देश को दहलाया था। वारदात के गुनहगारों पर हर तरफ लोगों का गुस्सा फूट पड़ा था। ऐसे में ज़्यादातर नेता और सामाजिक कार्यकर्ता भी यही मानकर चल रहे हैं कि अदालत इसे रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस मानकर सजा सुनाएगी।
कानून और ये जो एविडेंस है, इन दोनों को देख के जरूर हम आशा करती हूँ जो कड़ी से कड़ी सज़ा इन लोगों को मिलेगी।
ये उम्मीद है कि निर्भया कांड के जो अपराधी हैं उनको फांसी पर लटकाने का आदेश होगा, ऐसी उम्मीद है।
फास्ट ट्रैक कोर्ट में चारों दोषियों पर gang rape, हत्या, हत्या की कोशिश, सबूत नष्ट करने जैसे तमाम आरोप साबित हो चुके हैं। ऐसे में एक बार फिर पूरे देश की नज़र इस मामले में सुनाई जाने वाली सजा पर लगी रहेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, अहमदाबाद, janoduniya.